हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel JS topic study में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे वर्ग समीकरण को कैसे हल करें। तो यहाँ पर मेरे पास इसी टाइप का एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, आपको बिल्कुल आसान तरीके से हम समझाएंगे कि वर्ग समीकरण को कैसे हल करना है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है x square plus nine x plus twenty बराबर जीरो। तो इसको हमें सॉल्व करना है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको थोड़ा सा यहाँ पर बेसिक समझने की ज़रूरत है, तो मैं यहाँ पर आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपको कोई भी संख्या का गुणा करना है, जैसे कि x गुणा x करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, x square आएगा, ठीक है। और इसके बाद में यदि आप x plus x करेंगे तो वहाँ पर कितना आएगा, टू एक्स, ठीक है। इस टाइप से आएगा, मतलब कि गुणा करेंगे तो स्क्वायर आएगा, अगर जोड़ेंगे तो उसका डबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपको समझने की ज़रूरत है। चलिए तो अब इसके बाद में हम अपने सवाल की ओर चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये क्या है, इसको हम एक बार लिख लेते हैं, x square plus nine x plus बीस बराबर जीरो। इसको हमें सॉल्व करना है। तो यहाँ पर देखिए इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना होता है कि इस नौ के ऐसे टुकड़े करें, मतलब कि यहाँ पर जो संख्या है इसके ऐसे टुकड़े करें कि गुणा करने पर बीस आ जाए, उन दोनों संख्याओं का गुणा करने पर बीस आ जाए और उसको जोड़ने या घटाने पर नौ आ जाए। तो ऐसी संख्याएं क्या हैं, देखिए नौ को आप क्या क्या लिख सकते हैं, चार प्लस पाँच ये लिख सकते हैं, ठीक है। नौ को आप लिख सकते हैं चार प्लस पाँच, और चार और पाँच का आप गुणा करेंगे तो कितना आएगा, बीस आएगा। तो हमारा यहाँ पर ये हो जाएगा। चलिए करते हैं। तो एक्स स्क्वायर हो गया प्लस, अब देखिए यहाँ पर नौ को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच प्लस चार, ठीक है, ये लिख सकते हैं। और इसके बाद में ये एक्स है तो ये एक्स लगा देंगे। फिर इसके बाद में प्लस बीस है तो ये हमने बीस लगा दिया और बराबर जीरो, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक्स स्क्वायर प्लस, अब ये एक्स का मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव एक्स प्लस, अब यहाँ पर कितना हो जाएगा, फोर एक्स प्लस और यहाँ पर बीस बराबर जीरो, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इनके हम दो दो के जोड़े बना लेते हैं। ये दो का जोड़ा बन गया और यहाँ पर ये भी दो का जोड़ा बन गया, ठीक है। अब देखिए इसमें से x common आ रहा है, इन दोनों में x है तो इसमें से हम x को कॉमन ले लेते हैं, x आ गया बाहर। और इसके बाद में देखिए यहाँ से एक x चला गया तो यहाँ पर कितना बचा, x बचा, प्लस यहाँ पर x बाहर ले लिया हमने तो यहाँ पर कितना आएगा, पाँच, x plus पाँच हो गया प्लस। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा सा समझिए, मैं आपको थोड़ा एक स्टेप और ज़्यादा करके दिखा देता हूँ। देखिए चार एक्स हो गया प्लस बीस को हम क्या लिख सकते हैं, चार गुणा पाँच यही लिख सकते हैं, बराबर जीरो। चलिए अब यहाँ पर हम करते हैं x और यहाँ पर कितना हो जाएगा, x plus पाँच प्लस यहाँ पर कितना है चार एक्स, ठीक है, और यहाँ पर सॉरी यहाँ से हम क्या करेंगे, चार कॉमन ले लेंगे, इन दोनों में चार है तो चार हमने कॉमन ले लिया, और यहाँ पर कितना बचा एक्स बचा प्लस, और यहाँ पर कितना बचेगा पाँच बचेगा और बराबर जीरो, ठीक है, इतना आ गया। चलिए अब इसके बाद में देखिए ये पूरी संख्या में, ये आप संख्या देख रहे हैं x, x plus five plus four, x plus five, इस संख्या में आपको देखिए कॉमन क्या दिख रहा है, ये जो है ये दोनों में कॉमन है। तो अब हम क्या करते हैं, इस, इस पूरे को ही x plus five को अब हम कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पर कितना आएगा x plus five, ये हमने कॉमन ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बचा, ये तो हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पर कितना बचा x plus, और यहाँ पर ये तो हमने कॉमन ले लिया, कितना बचा फोर, तो ये फोर आ गया और बराबर जीरो। चलिए अब इसके बाद में x plus five और x plus four बराबर जीरो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, x plus five बराबर जीरो और x plus four बराबर जीरो, ये आ गया। तो x बराबर कितना आएगा माइनस के पाँच, और यहाँ पर x बराबर माइनस के फोर, तो ये जो है हमारा आंसर आ गया। तो गाइस देखिए बिल्कुल आसान है, आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।